प्रयास रहा है कि जब हम कोई सेट बनाते हैं तो आपको बिल्कुल इरिटेशन ना लगे, आपको बिल्कुल ऐसा ना लगे कि बिल्कुल आपको खाली कैलकुलेशन ही कैलकुलेशन जा रहा है। तो हम क्या करते हैं कि उसमें जो है कुछ थ्योरी पार्ट भी मिला देते हैं, क्योंकि वीवीआई में केवल न्यूमेरिकल थोड़ी ना होता है, उसमें कुछ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस भी होते हैं, कॉन्सेप्ट भी होता है, थ्योरी भी होता है। तो हमने इसको मिक्स करके बहुत अच्छे तरीके से सेट किया है ताकि इंटरेस्टिंग ये बन सके। जैसे पूछा है what experimental evidence shows the dual nature of light, and, uh, इसमें जो है a compute the energy of, uh, FM radio signal transmitted at a frequency of 100 megahertz, and, uh, B what is the energy of a wave of red light with lambda, uh, 670 nanometer. Uh, इस तरह के जो सवाल हैं, इस तरह के जो सवाल हैं वो बहुत ही नॉर्मल और कॉमन सवाल होता है, इस तरह क्वेश्चंस। दूसरी बात ये कि ये जो सवाल आप क्वेश्चंस देख रहे हैं इसको हमने अलग-अलग क्वेश्चंस के कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पार्ट मिला के मर्ज करके बनाया है, इसलिए कई कई सवाल तो आपको जो है बहुत बड़ा बड़ा दिखेगा, लगेगा कि ये बहुत बड़ा है, इस तरीके से आपको लगेगा, समझिए। तो जैसे सबसे पहला सवाल पूछा था कि ऐसे कौन सा एक्सपेरिमेंटल एविडेंस है जो ये दिखाता है कि लाइट के पास ड्यूअल नेचर है। What do you mean by dual nature? Dual nature के मतलब ये हो गया कि उसके पास ड्यूअल कैरेक्टर है, वो पार्टिकल की तरह भी ट्रीट करता है एंड एज ए वेव की तरह भी ट्रीट करता है। और फिजिक्स में तो स्पेशली आपने जो है वेव फिनोमेना ऑफ लाइट के ऊपर जो है बढ़िया चैप्टर आपने पढ़ा, ठीक है। क्या ये चैप्टर नहीं करवाया मैंने, एटम्स मॉलिक्यूल्स केमिकल अर्थमेटिक्स, इसके ऊपर वीडियोज वगैरह मैंने आपको दिया नहीं है क्या? भाई लाइव क्लास में, लाइव क्लास में कोर्स नहीं पूरा करवा पाएँगे ना। आप सोचिए ना, हफ्ते में 3 क्लास, महीने में 12 क्लास, 3 महीने में 12 या 36 क्लास, 36 क्लास में कैसे पूरा कोर्स हो जाएगा? पॉसिबल ही नहीं है। तो आपको वीडियो से कवर करना ही पड़ेगा, बात समझिए यहाँ पर, ठीक है। चलिए यहाँ पर आते हैं। लाइट के पास एक एक्सपेरिमेंट है थॉम्सन एंड डिवीजन, जिसमें हम जो है डिफ्रैक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन वेव्स का बात करते हैं, क्रिस्टल लैटिस ऑफ निकेल। अच्छा, ये जो एक्सपेरिमेंट है ये डिटेल पढ़ना है नहीं एक्चुअली, लेकिन यहाँ क्योंकि पूछ दिया है ये, और जब ये पूछ दिया है तो जवाब तो देना ही पड़ेगा, फिर हमें पूछा है तो जवाब तो देना ही पड़ेगा। मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, समराइज कर देता हूँ, मे बी आपको उसका हो जाएगा। देखिए सेकेंड चैप्टर है ये, ये चैप्टर 2 है।
Dual nature of light was experimentally verified by, याद रखिएगा, थॉम्सन एंड डिवीजन, ठीक है, थॉम्सन डिवीजन। उन्होंने क्या किया था, इलेक्ट्रॉन का डिफ्रेक्शन किया था, डिफ्रेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन वेव। क्या किया था, डिफ्रेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन वेव। और उनने कैसे किया था, तो क्रिस्टल लैटिस ऑफ निकल से किया था। तो इसको डायरेक्टली आप याद कर लो, क्योंकि इसका एक्सपेरिमेंट वगैरह डिटेल में पढ़ने का मतलब नहीं है। आगे आते हैं, compute the energy of a FM radio signal transmitted at a frequency of 100 megahertz, ठीक है। और दूसरा पूछा है what is the energy of a wave of red light with lambda is equal to 670 nanometre. कोई बात नहीं, इसका भी हम देख लेते हैं जो भी है। सो बेसिकली यहाँ पर क्या है कि दो जगह से हम एनर्जी निकाल सकते हैं। मैं यहाँ बताता हूँ आपको, कल यूट्यूब पर लाइव आऊंगा, आ जाना आप लोग भी, हो सकता है यही करवाऊं मैं, आपका रिवीजन हो जाएगा, फटाफट सॉल्व कर लेना <laughs> या कुछ और रहेगा तो कुछ और करवा दूंगा, देख लूंगा जैसा। सोच तो रहा हूं कि इसको बढ़ाऊं आगे। देखो उसमें तो आराम आराम से निकालना ही पड़ेगा मुझे। एनर्जी को ई से डिनोट करते हैं हम लोग, ई एनर्जी। जब हम एनर्जी को ई से डिनोट करते हैं, so what do you mean by कि एनर्जी को आप ई से डिनोट कर रहे हो, तो जब आप एनर्जी को ई से डिनोट करते हो तो इसको दो तरीके से निकाल सकते हैं। पहला तरीका होता है कि आप मास से निकाल सकते हो, मास नेचर से, मास नेचर कह लो या पार्टिकल नेचर कह लो। और दूसरा तरीका होता है कि वेव नेचर से निकाल सकते हैं, ठीक है। जब हम लोग मास नेचर पे आते हैं, लाइव कल साढ़े दस बजे, जब हम लोग इस पे आएंगे, इस पे, तो इसमें क्या गिवन होगा, तो इसमें गिवन होगा मास, और यहाँ क्या गिवन होगा, तो यहाँ दो चीजें गिवन होगी, या तो वो फ्रीक्वेंसी देगा जिसको न्यू से डिनोट करते हैं, या तो वेवलेंथ देगा।
जिसको लैम्डा से डिनोट करते हैं, ये गिवन होगा। इनके जरिए आपसे पूछेगा एनर्जी कैलकुलेट कीजिए। तो यहाँ बस आपको फार्मूला मालूम होना चाहिए। फार्मूला कैसे मालूम होना चाहिए मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ फॉर्मूला होता है E is equal to M C square, ये आपका फॉर्मूला है। C होता है speed of light, three into ten to the power eight metre per second, और एम तो आपका मास हो गया इन केजी, और ये आपका निकल जाएगा जूल में, कितना जूल होगा जूल में ये निकल जाएगा आपका एनर्जी इन जूल। तो एक तो ये तरीका हो गया, बट ये आपका चैप्टर में भी है नहीं, है ना, ये हमें है नहीं, ये निकालना है नहीं, निकाल सकते हैं इससे। आप इससे कैलकुलेट करेंगे कि एक के जी मान के चलिए किसी ने जो है एक किलो सेब खा लिया, तो एक किलो सेब खा लिया तो उसको कितनी एनर्जी मिलेगी, तो डिपेंड करता है उसके बॉडी के ऊपर। लेकिन अगर हम लोग बात करें कि एक के जी सेब में एक्चुअली में कितनी एनर्जी हो सकती है मैक्सिमम, तो यहाँ पर आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको पता चल जाएगा इकाई दहाई सैकड़ा करते करते कितना होगा। आइंस्टीन वाला है, आइंस्टीन ने दिया था। अच्छा, जब वेव नेचर में हम लोग आएंगे तो वेव वाले में क्या है, दो फॉर्मूले यहाँ भी है। अगर फ्रीक्वेंसी देगा तो E is equal to H nu formula होता है, ठीक है, और अगर वेवलेंथ देगा तो ये एच सी बाई लेमडा होता है। एक्चुअली देखा जाए तो फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का एक रिलेशन होता है, और फ्रीक्वेंसी वेवलेंथ का रिलेशन क्या होता है, तो फ्रीक्वेंसी वेवलेंथ का ये रिलेशन होता है कि nu is equal to C by lambda होता है। ये रिलेशन होता है फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का, ये रिलेशन होता है। इसी रिलेशन को यहाँ सेट कर देंगे तो ये मिल जाएगा। अगर इतनी सी छोटी सी बात आपको समझ में आ गई और आपको जो है ये क्लियर हो गया, तो फिर चाहे फ्रीक्वेंसी दे चाहे जैसे दे, अब बना लोगे। लेकिन इसमें एक बात ध्यान रखना पड़ेगा, पता है क्या, हमें एक बात ये ध्यान रखना पड़ेगा कि जैसे कि फ्रीक्वेंसी कई बार मेगा हर्ट्ज में दे देता है तो उसको नॉर्मल हर्ट्ज में लाना पड़ेगा, या वेवलेंथ कई बार पिकोमीटर नैनोमीटर छोटे छोटे यूनिट में दे देता है तो उसको नॉर्मल मीटर में लाना पड़ेगा, तब जाकर हम इसको निकाल पाएंगे। ये नहीं जो डाटा दे दिया वो निकाल देंगे। आइए आपके सवाल पे आते हैं, आपके सवाल पे आएंगे। So this is your question, very good, बढ़िया। आइए अब तो आप बना लेंगे, मुझे लगता है पक्का बना लेंगे, नहीं बनेगा, बन जाएगा। Compute the energy of a FM radio signal transmitted at a frequency 100 megahertz. Color change कर दो।
और दूसरा है what is the energy of a wave light, जिसका ये दे रखा है 600 nanometre. The first thing we will do that we will simplify into standard unit, ऐसा यूनिट में लाएंगे। जैसे यहां लिखा हुआ है क्या, 100 मेगा हर्ट्ज लिखा हुआ है। सो 100 मेगा हर्ट्ज मतलब 100 इंटू 10 की पावर 6 हर्ट्ज, मेगा होता है 10 की पावर 6। सबसे पहले इसको हम सही कर देंगे, ठीक है। ये लिखा हुआ है कितना, 670 नैनोमीटर, तो 670 नैनोमीटर को पहले कन्वर्ट करेंगे मीटर में, 670 मल्टीप्लाई 10 की पावर माइनस नाइन मीटर। ये दो काम आपको करने हैं, उसके बाद तो अपना फॉर्मूला जिंदाबाद है। यहाँ तो सीधे लगा देंगे E is equal to S C by lambda, और यहाँ लगा देंगे E is equal to H nu. H जो होता है वो होता है प्लैंक्स कांस्टेंट, यूज होगा C, यहाँ भी H वही है प्लैंक्स कांस्टेंट, और C के बारे में जानते हैं three into ten to the power eight metre per second. बस बाकी कैलकुलेशन से और कुछ नहीं, बाकी आपको सॉल्व करना है। जो था मैंने बता दिया, जो बताने की चीज। आगे बढ़े, इस नोट्स को बनाने के बाद जानते हैं इसको पीडीएफ बनाने में बहुत टाइम लगा था। देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ GCC NIOS Classes, mobile number, ये ऐसे करके दिया गया है। ऐसा इसलिए मुझे करना पड़ा कि जब मैंने फिजिक्स का वीवीआई सेट बनाया था तो मुझे उतना वो चीज़ें नहीं थी कि कॉपी होता है, ये होता है, वो होता है। मैंने उसको बना दिया था। बनाने के बाद जो एक लड़की जो है मुझे मेरे पढ़ती थी बैच में ही शायद थी वो, तो अभी वो, अभी वो हमने वीवीआई दिया नहीं था ग्रुप में, तो उसने जो है मैसेज किया कि सर ये आपका है क्या, राइटिंग आपका मैच कर रहा है। तो हमने कहा है तो मेरा ही। मैंने कहा कहाँ से तुम्हारे पास आया, तो बोले हम कहीं रहती थी, पता नहीं कौन से स्टेट से वो बात कर रही थी, कह रही थी यहाँ सर पढ़ाते हैं, तो वो सर ना हमें ये दिए थे, बोले ये पढ़ लो इससे तुम पास हो जाओगे। मैंने कहा अच्छा। तो हमने कहा कि उस सर को किसने दिया जरा पता लगाना, तो पता लगाई तो बोले उस सर को किसी स्टूडेंट ने दिया है, तो यहीं से किसी ने लिया होगा तो दे दिया होगा, और क्या। पीडीएफ ग्रुप में दिया हुआ है, ग्रुप में दिया हुआ है, ग्रुप से ही तो मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो ये जो है प्रॉब्लम था, हमने कहा ठीक है भाई इसको इसमें कर देते हैं, और सारा काम मोबाइल से ही करना होता है, मेरा हाथ मोबाइल में ज़्यादा चलता है। Explain the terms bond length, bond energy and bond angle with one example of each. ठीक है, पावर माइनस नाइन में है, वो भी एक बार वो आप कैलकुलेट करो ना, माइनस छब्बीस और माइनस चौंतीस का आप देखो सेट करके, और क्या कैलकुलेशन है केवल वो। देखो ये जो मैंने सवाल दिया है, इस सवाल को देने का एक मकसद और भी था। जब हम वीवीआई सेट बना रहे थे तो हमें इस बात का विशेष ध्यान रखना था कि ये सेट का फीचर ऐसा होना चाहिए कि अगर कोई विद्यार्थी पीछे से चैप्टर नहीं पढ़ा है, है ना, या कम पढ़ा हुआ है, और अगर वो हमारा वीवीआई सेट पढ़ता है तो क्या तब भी उसको समझ में आएगा? अगर हल्का फुल्का पढ़ा है या पहले बहुत दिन से पढ़ा है और वो भूल गया है, तो क्या तब भी उसको समझ में आएगा या नहीं समझ में आएगा? ये सबसे बड़ी, अ, एक सवाल था जो कहीं ना कहीं जो है उस चीज़ को लेकर था। तो इस सेट को जब बना रहे थे तो हमने कहा कि हम ऐसे ऐसे सवाल को सेट करेंगे कि अगर कोई पहली बार भी देखेगा तो एज ए ग्लैंस में समराइज हो जाएगा चैप्टर उसका। आप जैसे, जैसे यहाँ पर जो है टाइम हो गया हार्दिक, अभी आगे भी थोड़ा करवाना है, बाकी सवाल के बाद में देख लेता हूँ। इस सवाल में देखो मैंने bond length, bond energy and bond angle दिया है। तो एक सेट में आप पढ़ेंगे तो आपको थोड़ा नॉलेज मिलेगा, अगले सेट में जाएँगे थोड़ा और आपको नॉलेज मिलेगा। तो हमने लेवल बाय लेवल सेट को तैयार किया है, ठीक है। ये ऐसा नहीं कि कहीं से भी कुछ भी और हार्ड लेवल कर दिया। बॉन्ड लेंथ क्या होता है? Bond length is the distance between the centers of two nuclei of the atoms forming the bond. It is measured in picometer. बहुत छोटा होता है। ये हमारा है और ये हमारा है, इसका न्यूक्लियस और इसके न्यूक्लियस के बीच के सेंटर को मिला देंगे। ये जो ये आपको बीच का आएगा distance, this is the bond length. What is the bond energy? Bond energy क्या होता है, ठीक है। Uh, bond energy is the energy required to break chemical bond between two atoms into two neutral fragments. It is expressed in kilojoule. अगर मान के चलो Cl2 है, ठीक है, Cl2 कैसे लिखते हैं, Cl और Cl, इसको अगर हमें ब्रेक करना हो, Cl अलग Cl अलग, इसमें कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी बॉन्ड को तोड़ने में, ब्रेक करने में, that is known as bond energy. And bond angle क्या होता है, होता क्या है कि जब आप मल्टीपल एटम्स को रखते हैं किसी भी उसमें, अच्छा स्नेहा का बर्थडे है भाई, हैप्पी बर्थडे स्नेहा प्रजापति, हमारी शुभकामनाएँ आपके साथ है। हम तो कहते हैं ऐसे ही रोज एक आध बर्थडे सबका आता रहे, इससे ग्रुप का माहौल कम से कम हैप्पी हैप्पी तो रहेगा, है नहीं। लेकिन ये है कि केक वेक तो खा नहीं पाएँगे, कुछ पार्टी वार्टी तो हो नहीं पाएगी। <laughs> देखिए यहाँ पर क्या होता है, जैसे मान के लिए यहाँ बी लिखा हुआ है और यहाँ पर सी एल लिखा हुआ है, और ये सी एल है और ये सी एल है। तो होता क्या है यहाँ पर, जैसे एक घर में दो तीन लोग होते हैं ना, तो उसमें क्या होता है, उसमें झगड़ा होता है, नहीं होता है, दो तीन लोग होता है तो झगड़ा होता है, दो तीन बच्चे होते हैं झगड़ा होता है। लेडीज में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होता है, है नहीं। अब ये बीच का घर का मुखिया है, अब इससे बड़ी समस्या है, है कि नहीं, मान के चलो इससे बड़ी समस्या है, क्योंकि ये इससे झगड़ा, इससे, क्योंकि निगेटिव चार्ज है ना, हिंड्रेंस पैदा करता है, हिंड्रेंस एक दूसरे को इधर दूर दूर करता है, हिंड्रेंस चार्ज आता है। तो ऐसे कंडीशन में जो है वो उसको देख रही है, ऐसे कर रही चल, ऐसे कर रही है, बोले तू चल, ऐसे करके बात करते रहती है, बोले मतलब इस तरह से हिरसा हिरसी खासकर जेठानी देवरानी में सब में चलता रहता है। तो उसका एक ही तरीका होता है कि भाई इसको दूर दूर रखो थोड़ा, है नहीं, इसको दूर दूर रखो, तो इतना दूर, इतना भी दूर मत कर दो परिवार से रिश्ता ही खत्म हो जाए, बट इतना दूर रखो इसका इतना जिससे कि अपना काम हो जाए, तो उतना ही हम एंगल क्रिएट होता है। इस एंगल को हम लोग बॉन्ड एंगल के नाम से जानते हैं, दो बॉन्ड के बीच में लगने वाले एंगल्स को। तो ये इसका रीजन होता है बेसिकली कि आखिर क्यों एंगल क्रिएट होता है, इसको हम जैसे तैसे क्यों नहीं रख सकते हैं। तो बिल्कुल वैसे ही समझिएगा कि एक घर में कई बार दो तीन लोग होते हैं तो उनको थोड़ा दूर दूर रखना पड़ता है, एक जगह रखेंगे घमासान चलता रहेगा, एकदम घमासान, बढ़िया सा घमासान चलेगा। <laughs> फिर उसमें होता क्या है कि वो असली पहचान तो खैर शैम्पू की असली पहचान उस झगड़े में ही पता चलता है, पता है आपको असली पहचान। वो जो टीवी पर एक्ट्रेस लोग आती है, डव बहुत बढ़िया है एंड क्लिनिक प्लस बहुत बढ़िया है, ये बहुत बढ़िया है, वो तो ऐसे ही है, मतलब पैसे लेकर कर देती है। असली जो अगर आपको देखना है जहाँ झगड़ा होता है ना, बाल की खींचा खिंचाई होती है, अब भाई जिसका बाल खींचने पर भी ना टूटे उससे पूछो कौन सा शैम्पू लगाते हैं माता जी, तो बोलेगा डव, डव लगाते हैं, दैट्स नाइस, मतलब डव बढ़िया शैम्पू है, बाल मजबूत रखता है। और आपका बाल झड़ गया, आप, आपका बाल तो उखड़ गया, आप कौन सा शैम्पू लगाते हैं? वो क्लिनिक प्लस, नहीं अब नहीं लगाएंगे क्लिनिक प्लस। तो सबसे <laughs> सबसे बढ़िया उसका है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, what is an ideal gas. Adarsh gas क्या होता है? हाँ, आदर्श गैस याद कीजिए, आदर्श, आइडल, एकदम आदर्श, इतना आदर्श कि पूछिए ही नहीं। Why do most gases, uh, deviate from the ideal behavior? Ideal gas क्या होता है? और, uh, मुझे समझ नहीं आ रहा तुम पूछ कौन सा रहे हो, कहां पर पूछ रहे हो। आइडल गैस क्या होता है, और दूसरा ये कि तुम उसी में लटके हो, रुक जाओ आगे देख लो, वो एक बार कैलकुलेट कर लो, नहीं होगा तो भी हम बता देंगे। पता चला उस एक के चक्कर में आगे का भी आपके माइंड से स्किप हो रहा है, तो नुकसान वाली बात है। तो आइडियल गैस क्या है और बाकी सारे गैसेस क्यों आइडियल से डेविएट कर जाते हैं, तो उस रास्ते पर कौन चलेगा, डेविएट तो करना ही करना है, है नहीं।
लिखा a gas obeying gas laws like Boyle's law, Charles law is known as ideal gas. वो गैस जो चार्ल्स लॉ, जो बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ को फॉलो करता है उसको हम आइडल गैस बोलते हैं, आदर्श गैस बोलते हैं। Most of the gases deviate from behaviour because, अब देखिए दो रीजन हमको बताते हैं डिविएट होने का। आइडल गैस ने क्या कहा था? आइडल गैस ने कहा था, पहली चीज क्या बोली थी, at a high pressure the volume taken up by the molecules is no longer negligible, ये इसका कहना है। लेकिन आइडल गैस ने कहा था कि जैसे ये कमरा है, इस कमरे में अगर कोई गैस है और वो गैस अगर आइडल गैस है, समझिएगा ये कमरे में गैस है, वो गैस अगर आइडल गैस है तो कहता है उसका जो मॉलिक्यूल है वो वॉल्यूम लेगा ही नहीं, उसका वॉल्यूम नेग्लिजिबल है, तो पूरे गैस का वॉल्यूम नेग्लिजिबल कर देंगे, ठीक है, तो फिर तो इस कमरे में गैस है ही नहीं फिर, या गैस सिलेंडर आप भर के लाए और बोल रहा है this is the ideal gas और इसके जो मॉलिक्यूल्स है उसके वॉल्यूम नेग्लिजिबल है, तो अगर उसका वॉल्यूम नेग्लिजिबल है तो उसका तो वजन ही नहीं होना चाहिए फिर तो, तो भी वजन भी होता है, तो नॉट पॉसिबल। तो सबसे पहला तो इसने कहा कि देखिए अगर हाई प्रेशर करेंगे वहां पर, खासकर ऊपर से प्रेशर लगाएंगे, ऐसे दबाएंगे आप तो गैस नजदीक आएगा, तो आप कैसे कह सकते हैं कि उसका वॉल्यूम नेग्लिजिबल है मॉलिक्यूल्स का? पॉसिबल ही नहीं है। अब इस कमरे में मैं हूं, अब बोल या कोई और आदमी है, अभी मैं जिंदा हूं, किसी और का एग्जांपल लेते हैं <laughs> कोई और आदमी है और उसके बाद वो बोले कि वो है ही नहीं यहाँ पर, उसका स्पेस ही नहीं है, तो, तो आत्मा है तब तो ऐसा है, मरा हुआ है तब तो ठीक है। B, there are intermolecular forces between gas molecules at higher pressure and low temperature, whereas in kinetic theory they are assumed to be negligible. अब देखिए क्या बोला था उसने, कहा था कि दो गैसेस, गैसेस के दो मॉलिक्यूल्स के बीच में जो इंटरमोलिकुलर फोर्सेस है वो जीरो है। ऐसे कैसे पॉसिबल है कि जीरो रहेगा? मानते हैं प्रेशर अगर हम बढ़ाएंगे तो कुछ ना कुछ तो आ जाएगा ना, और लो टेम्परेचर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी भाई कम जाएगा, इतना से यही होगा और क्या। पर ये तो बिल्कुल ही जीरो बता रहा था। तो ये दो चीजें जो आपको करना है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं। Define the following molarity, molality and normality. बहुत आसान आसान है जी, देखिए ध्यान से देख रहे हैं कैसे फिजिकल फिजिकल Chemistry का पूरा रिवीजन हो रहा है आपका, एक साथ सारा हो रहा है, पौने नौ हो गया है हमारा। मोलारिटी की बात करते हैं। मोलारिटी क्या होता है, सिंपल सी बात है, नॉर्मल देखिए आप शरबत बनाते हैं ना, शरबत, ये आपका पानी होता है, इसको हम लोग सॉल्वेंट कहते हैं, ठीक है। और इसमें जो आप चीनी वगैरह मिलाते हो, चीनी शुगर जो भी आप मिलाते हो, नमक वगैरह, इसको सॉल्यूट कहते हैं। क्या बोलते हैं? सॉल्यूट बोलते हैं, और इसको सॉल्वेंट कहते हैं। बस इतना ही ध्यान रखिएगा। और इन दोनों को जब मिला देते हैं शरबत को सॉल्यूशन कहते हैं। तो मोलारिटी क्या होता है, देखिए R I T Y, molality L I T Y. तो जब मोलारिटी बोलेगा तो कैपिटल एम से डिनोट करते हैं और ऊपर में लिखते हैं number of moles of solute और नीचे हम लोग लिखते हैं volume of solution in litre, पूरे सॉल्यूशन का मिक्स होने के बाद। लेकिन अगर हम मोलालिटी बात करेगा तो मोलालिटी छोटा एम से डिनोट करते हैं, और यहाँ पर हम लिखेंगे number of moles of solute, और नीचे लिखेंगे वेट, यानी जो मास रहेगा, mass of solvent in KG. ये आपको ध्यान रखना है। इसके लिए मैंने एक ट्रिक बताया था। ट्रिक ऐसा था कि देखिए यहाँ लिट्टी लिखा हुआ, लिट्टी बिहार में ना लिट्टी चोखा बहुत ही फेमस है, लिट्टी, और वो आटे से बनता है। तो लिट्टी आटे से बनता है तो ऑब्वियसली जो है आप आटा खरीदोगे तो कैसे खरीदोगे, केजी में तो खरीदोगे, कितना केजी खरीदना है। दूसरी बात, लिट्टी जब बनता है ना तो लिट्टी बनता है तो ऐसे करके ऐसे करके उसके अंदर जो भी मटेरियल सत्तू वगैरह डालना होता है, मसाला डाल देते हैं और ऊपर से इसको ऐसे बंद कर देते हैं। तो आप देखो अगर छोटा एम लिखोगे ऐसे ऐसे ला के ऐसे बंद कर दोगे, बन गया लिट्टी। तो देखो जहां भी लिट्टी दिखाई देगा छोटा एम कर देना और नीचे जो है सॉल्वेंट का डाल देना। और अगर आपको कैपिटल एम पूछे, मोलालिटी पूछे तो इस तरह से कर देना। ये दोनों बहुत ही फेमस है। नॉर्मेलिटी की बात करते हैं, नॉर्मेलिटी क्या होता है, इसके लिए आपको चैप्टर समझना पड़ेगा। ये होता है नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंस और वॉल्यूम इन लीटर। इसका यूज बहुत ही कम है, बहुत कम यूज है आपके चैप्टर में, लेकिन फिर भी समझना है तो आपको वहां समझना पड़ेगा।